ये तस्वीर एक बुजुर्ग किसान की है इस बुजुर्ग किसान को मेट्रों में बस इसलिए नहीं चड़ने दिया जाता क्योंकि उसके कपड़े गंदे होते हैं याद करिये एक वक्त ऐसा भी था जब 131 साल पहले महात्मा गांधी जी के साथ भी दक्षन अफरिका में कुछ ऐसा ही हुआ था गांधी के साथ दक्षन अफरिका में भेदभाव तो तब हुआ जब वहां अंग्रेजु का शाशन था लेकिन अगर आजादी के करीब 8 तरशक अब देख रहे हैं शेष्ट भारत साथ जून 1893 की वो तारीक जब गांधी जी को दक्षन अफरिका में ट्रेन की फर्स्ट क्लास कंपार्टमेंट से बाहर निकाल दिया गया था क्यूंकि आश्वेतों को फर्स्ट क्लास में सफर करने की इजाजत नहीं थी उस समय भारत औ रंगभेद की उस अपमान जनक घटना के गांधी को इतना प्रभावित कर गई कि उन्होंने इसके खिलाफ मुहीम तक छेड़ दी बाद में वे भारत लोटे और ब्रितानी हुकूमत के खिलाफ आजादी की लड़ाई का बिगुल फूग डाला आखिरकार दसको के संघर्ष के बाद देश को आजादी भी दिलाई लेकिन क्या उस वक्त के बाद से भारत बदला क्योंकि ये सवाल हम इसलिए पूछ रहे हैं क्योंकि अपने ही देश में किसी नागरिक को इस अधार पर ट्रेन, मेट्रो या पबलिक ट्रांसपूर्ट मे सवार होनी से रोगा जाता है क्योंकि सिर्फ उसके कपड़े गंदे होते हैं घटना बैंगलूरू मेट्रो स्टेशन की है वीडियो वारल होने और सूशल मीडिया पर लोगों की निंदा के बाद बैंगलूरू मेट्रो स्टेशन कॉर्परेशन लिम्टेड को खेद जताना पड़ा वहीं बुजूर्ग किसान के साथ बदसलूकी करने वाले सिक्योर्टी सुपर्वाइजर को परखास्त कर दिया गया वैसे तो पहनावे को लेकर भेदभाव से जुड़ी खबरे आती ही रहती हैं क्योंकि दो धाई साल पहले डक्षन दिल्ली के एक रेस्टूरेंट म और आखिरकार उस पर ताला लग गया लेकिन ये मामला अलग है जिसको लेकर सवाल इसलिए उड़ते हैं क्योंकि बैंगलूरू मेट्रो में बुजूर्ग से भेदभाव का मामला ज्यादा गंभीर है ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट से जुड़ा मामला है आम जंता के टेक् की घटना 18 फरवरी की थी लेकिन भला हो हर हाथ में कैमरे वाले युक का जो रास्ते स्तर पर उस घटना की चर्चा की गई और BMRC को अपनी गल्ती मानने पड़ी घटना का वीडियो वारल होने और सोशल मीडिया पर लोगों के आक्रोश के बाद BMRC को सिक्योर्टी सुपरव को जागरू करने की जरूरत है ताकि तरह की घटना दुबारा ना हो सके दरसल बुजूर्ग को मेट्रो में चड़ने से रोके जाने की ये वीडियो 18 फरवरी को राजा जी नगर मेट्रो स्टेशन पर हुई थी तब किसी ने इस वीडियो को वारल कर दिया इससे जुड़े कपड़े पहने हैं वीडियो में दिख रहा है कि लगेज स्कैनर के पास सफेज शर्ट और धोती में एक बुजूर्ग है सिर पर गठरी है शोशन मीडिया पर किसान बताय जा रहे है उस बुजूर्ग के पास यात्रा के लिए टिकड भी था इसके बाद भी सुरक्षा कर्म नहीं उसे एंट्री नहीं दे रहा था क्यूकि उसके कपड़े ठीक नहीं थे उसके कपड़े गंदे थे घटना के करीब एक अफते बाद 24 परवरी को वीडियो एक्स पर वारल हो जाता है लोग इस पर कड़ी प्रतिक्रिया देते हैं और बीमर्स को खूब खरी खुटी गटना का संग्यान लेती है और सिक्योर्टी सुपरवाइसर को परखास कर देती है क्यूकि ये उसकी मजपूरी होती है दरतल पूरी गटना बेहत शर्मनाक है क्यूकि गांदी के देश में एक बुजूर्ग को मैट्रों में ये कहकर चड़ने से रोकने की कोशिश होती है क कि उसके कपड़े ठीक नहीं है एक आजाद देश में कपड़े चमड़ी के रंग भाषा रंग रूप के अधार पर भेदभाव की घटना की कोई जगे नहीं होनी चाहिए अफसूस है कि आजादी के करीब 8 दशक बाद भी भारत में इस तरह के भेदभाव की घटना हो रही ह जो इस सवाल उठाती है कि आखिर कब ये बदलाव होगा और बदलते भारत में आखिर कब ऐसी तस्वीर आना बंध होगी फिलाल ऐसी और खबरों के लिए आप देखते रही शेष्ट भारत